कौन सा affirmation बोलें, कौन सा switch word बोलें, कौन सा मंत्र जाप करें और कौन सा angel number इस्तिमाल करें बहुत बड़ी दुविधा होती है, बहुत सारे लोग पूछते हैं इसको आज मैं इसी बारे में आपको बताने जा रही हूँ नमस्कार साथियों में शालिनी वर्मा कैसे चुनाव करें switch word का, कैसे चुनाव करें मंत्र का और कौन सा मंत्र या कौन सा switch word ज़्यादा effective है कैसे हम जान सकते हैं, यही आज हम जाने हैं देखिए, होता क्या है, आप एक switch word बोल रहे हैं अगले दिन मेरा या किसी और का, या किसी और का, कोई और वीडियो आया तो जो switch word आप बोल रहे हैं, आपको तुरंत आपकी कुरसी हिल जाती है कि आज तो मैं तो यह बोल रहा था, लेकिन तो यह switch word आज बताया है किया इससे जादा यह effective है, तो आप जो पहला कर रहे हैं, उसको आप छोड़कर दूसरे पर आ जाते हैं जो कि पूरी तरह गलत है, आपको बिलकुल नहीं करना है तो कैसे चुनाव करना है, देखिए, कोई भी वीडियो किसी एक विक्ति के लिए नहीं बनता है हर विक्ति की जरूरत अलग होती है, हर विक्ति की ख़ाइशें अलग होती है हर विक्ति की पसंद अलग होती है तो जरूरी नहीं है, कल का वीडियो आपके लिए था, तो चार दिन वाला वीडियो आपी के लिए हो, किसी और के लिए भी हो सकता है तो जो word आपने चुन लिया है चार दिन पहले से, आप उसको continue करते रहे, ठीक है न, कैसे चुनाव करें कि कौन सा मंत्र हमको जादा effect देगा, कौन सा switch word जादा effect देगा, सबसे पहली tip, जो भी आप choose करें, अपने intuition से करें, market में options तो बहुत सारे open है, मगर आपको वो चुनना ह जो आपको अच्छा लग रहा है, जो आपका demand जिसको accept कर रहा है, जब आं कुछ market में कपड़े भी खरीदने जाते हैं, तो market तो भरा पड़ा है, कपड़ों से भी, पर आप कौन सा उठाते हैं, जो आपको पसंद आ जाता है, हो सकता है, आपके बगल में कोई और खड़ा ह जो आपने नहीं पसंद किया, वही कपड़ा किसी दूसरे को पसंद आ रहा हूँ, ठीक है, तो आपने कौन सा चुना, जो आपको पसंद आया, तो सेम वही चीज यहाँ पर follow होती है, वो switch word चुनिये, वो मंत्र को चुनिये, जो आपको अच्छा लगी, पहली चीज, आपक पूरा जीवन समर्पित करते हैं, होता क्या है, मंत्र को लेकर आज बताती हूँ, मंत्र में भी switch words में भी same चीज है, आज एक वीडियो आया, किसी ने अगर बता दिया कि ये वाला मंत्र आप बोलिये, अगले दिन किसी वीडियो में किसी दूसरे ने दूसरा मंत्र बता दि हैं, ऐसा नहीं है कि इस मंत्र में जादा एनर्जी है, इसमें कम एनर्जी है, एनर्जी सेम होती है, हमको result किस पे depend करता है, कितने भक्ति भाव से surrender होकर हमने उस शब्द को या उस मंत्र को अपना लिया, जब आप पूरा समर्पन कर देते हैं तो आपको result आ जाता है, तो ज जो भी word चुनले, जो भी मंत्र चुनले, अपना जीवन समर्पित कर दें पूरा, पूरा प्रेम समर्पित कर दें अपना, फिर आप देखिए आपको कैसे result मिलता है, बिना confuse हुए, जदता लोग क्या गलती कर रहे हैं, मैं देखती हूँ switch words में, आप 10 दिन से एक switch word chant कर रहे हैं, 11 दिन कोई और word आपकी समझ में आगया, आपको दिख गया कहीं पर, कि अरे, money के लिए तो ये word भी है, तो आपने जो दस दिन महनत की, आपको लगता है, वो उतना effective नहीं है, ये वाला ज्यादा effective है, आप उसको छोड़ते हैं, इस पे आजाते हैं, जो पूरी तरह गल चीज़, उस word को चुनिए, उस switch word को चुनिए, या उस मंत्र को चुनिए, affirmation को भी वही चुनिए, जो आपको easy लगे, किसी ने कहा, कि ये effective है, तो आप वो बड़ा भले, आप वो बड़ा सा बोल नहीं पारे, लेकिन आपने बड़ा सा चुन लिया, जैसे switch words की है, बड़ा से result आजाएगा, जरूरी नहीं है कि वो बड़ा बोलेंगे तब result, तो आप बड़ा नहीं बोल पार है, फिर भी उसे चुननी की जगा है, वो छोटा चुन लीजिए, उससे आपको जल्दी result आजाएगे, तीन चीज़े होगे, चौथी चीज, एक विक्ति को एक word से या एक मंत्र से result मिला है, तो जरूरी नहीं है कि दूसरे विक्ति को भी मिल जाए, जरा भी जरूरी नहीं है, तो इसलिए दिमाग में अगर आपके ये थौट आता है, कि ये तो बेकारे से कुछ नहीं होता, नहीं, बेकार नहीं है, एक्चुली में उसको result मिला क्योंकि उसने उसको result आया है, आपको भी आजाए, मैं ज़्यादातर लोगों में देखती हूँ, कि किसी एक विक्ति को अगर result किसी एक चीज़ से आ गया, तो बाकी लोग भी सोचते हैं, हम भी यही follow कर लेते हैं, इससे जल्दी result आता है, ऐसा नहीं है, जरूरी नहीं है कि आपको भी उ होते हैं, तो ऐसे होते हैं कि जिनको अगर आपने अपना लिया, पूरे दिलो दिमाग से अपना लिया, तो समझ लीजी आपके जीवन का काया पलट, वो एक शब्द ही कर देगा, बार-बार आपको बदलनी की ज़रूरत नहीं है, तो जब भी चुनाव करें, ऐसा ही चुन नंबर बोलते रहें, आप देखिए, आप श्रीम श्रीम बोलते रहें, आप देखिए माता की कैसी प्रपा आप बरसती है, जरूरी नहीं है आपने पूरा बड़ा सा मंत्र बोलाओ, तो ये चीज़ हमेशा याद रखिए, खुद को कन्फियूज मत करें, वो चीज चुन नंबर हो गए, हम कौन-कौन से नंबर लिखें, जटनी कीजिए उसमें से आपकी क्या जरूरत है, जितनी जरूरत आपकी है, बस उतना ही इस्तेमाल करें, अब मैं इतने सारे नंबर्स बताती हूं, जरूरी नहीं है, मैं सारे नंबर्स अपनी बॉड़ी पे लिख के रख प्रक्ति को पैदा करना है, मजबूत रखना है, कि आप इन चीजों के भी किसी के भी अधीनमत बने है, कि ये नंबर होगा, तभी मेरा कुछ भूपाएगा, वर्ड होगा, कभी मेरा कुछ होपाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है, अपने अंतर्मन को मजबूत कर लीजी, अ अभेर सारे सोर्स से आपको जानकारी मिलेगी पर क्या यूज करना है क्या यूज नहीं करना है क्या छोड़ना है क्या उठाना यह आपको तैकर उम्मीद करते हैं को आज का वीडियो आप लोग पसंद करेंगे अगले वीडियो में मैं शालेनी फिर से मिलूंगी तब तक प् नमस्कार